ऑलराइट गाइज, आज की इस वीडियो में यार हम बनाने वाले हैं कि जो नियॉन इफेक्ट बटन हमको देखने को मिलता है आज की जो मॉडर्न website होती है उसके अंदर, इसको हम कैसे डेवलप कर सकते हैं। मैं बताऊंगा आपको C S S and H T M L की हेल्प से बेसिकली, और इसी की हेल्प से वो बनती है बेसिकली, इसमें कोई बड़ी बात नहीं होती है। लेकिन हम सिंपली स्क्रैच से देखेंगे कैसे वो बनता है और उसमें यार आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो ही जाएंगी। तो यार आप लोग एक बार खुद से प्रैक्टिस करो। अगर आप लोगों ने मेरी सीरीज़ सी एस एस वाली फॉलो की है तो आप लोग सिंपली करो क्या, आप लोग इसको खुद से एक बार प्रैक्टिस करना। यहाँ पे तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, और जो कोड रहेगा अभी मैं जो टाइप करूँगा वो बिल्कुल फ्री रहने वाला है। तो गाइस सबसे पहले मैं इसका डेमो दिखाता हूँ। जैसे मैं इस बटन पे हॉवर करता हूँ क्लिक मी पे, तो ये देखो इस टाइप से, थोड़ा जूम कर लेता हूँ आप लोगों के लिए, थोड़ा बेहतरीन दिखेगा, ठीक है। अब देखना, ये देखो कितना ब्यूटीफुल इफेक्ट मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये देख सकते हो आप लोग। इस टाइप का इफेक्ट आप सिंपली कैसे डेवलप कर सकते हो pure H T M L C S S की हेल्प से। बात करते हैं इस वीडियो में। तो मैं बिना टाइम वेस्ट के करूँगा क्या, एक डायरेक्टरी बनाऊंगा डेस्कटॉप के अंदर। तो मैं विंडो प्लस आर टाइप करूँगा, पावर सेल एंटर करूँगा, और मैंने सिंपली पावर सेल एंटर किया, मेरा पावर सेल यहाँ पे ओपन हो चुका है। मैं डी I R करूँगा तो बेसिकली डेस्कटॉप यहाँ पे है, इसके अंदर मुझे जाना है सी डी डेस्कटॉप में, डेस्कटॉप के अंदर मैं सिंपली आ चुका हूँ, और इसके अंदर मैं एक मैक डायरेक्टरी बनाऊंगा, बेसिकली डायरेक्टरी बनाऊंगा। तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा make directory M K D I R, और मैं लिखूंगा सिंपली उस डायरेक्टरी का नाम यहाँ पे, तो neon, okay neon B T N मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, और मेरी यहाँ पे बन के रेडी है। ये टाइम वगैरह मुझे बता रहा है कि इस टाइम पे आप लोगों ने बनाई है डायरेक्टरी, परफेक्ट, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं करूँगा क्या, अब मैं ऐसा करूँगा कि सी डी इस नियॉन डायरेक्टरी के अंदर जाया जाए और इसके अंदर एक फ़ाइल क्रिएट की जाए, टाइप नल, क्या की जाए, type null greater than index dot H T M L. तो index dot H T M L नाम से मेरे पास एक फ़ाइल यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। ये मुझे कुछ बेसिकली कुछ एरर जनरेट कर रहा है, लेकिन यार डोंट वरी, हमारी फाइल क्रिएट हो चुकी है। मैं सी एल एस करूँगा एंड मैं कोड एंड डॉट करूँगा। जैसे मैं कोड एंड डॉट करूँगा, विजुअल स्टूडियो कोड मेरा इस नियॉन बटन के अंदर ओपन हो जाएगा। तो आप लोग अभी देखते हैं, आप लोग अभी देखिएगा मेरा सिंपली कोड एंड डॉट करते विजुअल स्टूडियो कोड इस वाली डायरेक्टरी पर्टिकुलर के अंदर वो ओपन हो चुका है। ऑलराइट गाइज, अब हम करेंगे क्या, अब देखो मेरे सामने वेलकम स्क्रीन आ रही है और मैं सिंपली पावर सेल को तो यहाँ से एग्जिस्ट कर देता हूँ। मैं सिंपली यहाँ पे एग्जिस्ट लिखूँगा तो ये देखो एग्जिस्ट नहीं हो रही है, तो मुझे यहाँ से आ, मैं कस्टम इसको सिंपली डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, परफेक्टली कट मैंने किया। और ये देखो मेरा नोड नियॉन बटन और ये जो मैंने इंडेक्स डॉट एच टी एम एल की फाइल है वो वाली फाइल है, मैं इसको ओपन करता हूँ सिंपली यहाँ से। और मैंने ओपन किया तो ये देखो यहाँ पे आ चुकी है। मैं थोड़ा कोड लिखना स्टार्ट करता हूँ, बेसिक टेक देखिए शिफ्ट प्रेस वन टाइप करूँगा, एक्सक्लेमेशन मार्क एंटर होगा, बेसिक टेम्पलेट मेरे पास आ जाएगा। और मैं इसी के साथ साथ टाइटल के अंदर डाल दूंगा। टाइटल एक अच्छी हैबिट होती है, जब भी आप प्रोजेक्ट पे काम करते हो तो आप लोग इसमें डाल दिया करें, और एक अच्छी हैबिट होती है यार, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा सिंपली नियॉन इफेक्ट बटन, नियोन लाइट बटन कर दो यार, कोई बड़ी बात नहीं है। मैं सिंपली करूँगा क्या, एक एंकर टूल, एंकर टैग लूँगा और इसके अंदर मैं चार स्पैन टैग क्रिएट करूँगा, वन टू थ्री फोर सिंपली, ठीक है। मैंने चार स्पैन टैग क्रिएट किए और इस एंकर टैग का मैं पर्टिकुलर नाम लिखूँगा। आप लोग बटन भी ले सकते हो, आप पे चीज़ें हैं वो, आप लोग क्या पास करते हो। मैं सिंपली क्लिक मी नाम से एक बटन यहाँ पे सिंपली ले लेता हूँ। ऑलराइट गाइज, अब मैं करूँगा क्या, इस कोड को मुझे रन करना तो आपको नीचे दिखेगा गो लाइव का ऑप्शन। अगर आप लोगों ने लाइव सर्वर नामक एक्सटेंशन को यूज़ कर रखा है, इंस्टॉल कर रखा है, तो आपको दिखेगा। तो ये देखो क्लिक मी, यहाँ पे मेरे पास जो मैंने एंकर टैग लिया था वो यहाँ पे आ रहा है और मुझे सेंटर में चाहिए, सबसे बड़ी बात तो ये है। तो मैं सिंपली इसी के अंदर सी एस एस लिखूँगा, कोई ज़्यादा सी एस एस नहीं होने वाली है। तो मैं स्टाइल यूज़ करूँगा सी एस एस का बेसिक टेम्पलेट मेरे सामने है। आप लोग यार बोलोगे कि सी एस एस लिखते इतना कैसे आ गया, आप लोग को मैं बता देता हूँ, मैंने वीडियो बना चुका हूँ उस पर ऑलरेडी। आप लोग इसमें यूज़र स्निपेट्स नामक एक सिंपली इसमें फंक्शंस होता है, ऑप्शंस होता है, इस पर क्लिक करें, इसमें आप लोग को सारी चीज़ें मिल जाती हैं। कोड दिया हुआ होता है, उसको आप सिंपली एडिट करके जिस लैंग्वेज में जिस पे भी आपको चीज़ चाहिए होती है उसमें आप लोग अपना प्री कोड लिख दें, ठीक है। तो मैंने कर दिया। अब मैं करूँगा क्या, मैं ऐसा करूँगा कि जो मेरा बॉडी है ना, इसका बॉडी है, इसमें विड्थ हो सिंपली इसकी सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट एंड हाइट भी हंड्रेड व्यू पोर्ट हाइट सिंपली, ठीक है। डिस्प्ले मैं यहाँ पे करूँगा ग्रिड, क्या करूँगा मैं, नॉट इन लाइन, मैं यहाँ पे करूँगा ग्रिड और मैं यहाँ पे डिस्प्ले यहाँ पे कर दूँगा सिंपली प्लेस आइटम मैं यहाँ पे कर दूँगा सेंटर, क्या कर दूँगा प्लेस आइटम में सिंपली सेंटर। और गाइस मैंने सिंपली सेंटर किया तो मेरा ये जो क्लिक में सिंपली आ जाएगा, कहाँ पे आ जाएगा ये, ये इस पे आ जाएगा। और ये जो कंप्लीट बॉडी इसका मुझे बैकग्राउंड कलर क्या चाहिए, मुझे कंप्लीटली डार्क चाहिए। तो मैं यहाँ पे बैकग्राउंड कलर सिंपली क्या कर दूंगा ट्रिपल जीरो, तो मेरा सिंपली बैकग्राउंड का कलर क्या हो जाएगा, कंप्लीटली डार्क हो जाएगा। अब मैं करूँगा क्या, सबसे पहले तो मुझे ये वाला कलर चाहिए और ज़रूरी नहीं यही कलर हो, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर लेना। और मेरा मेन मोटिव है ये चीज़ें बनती कैसे है वो बताना आप लोगों को, ठीक है। तो ये मैं करूँगा क्या, जो मेरा एंकर टैग है इसमें सबसे पहले तो मैं पैडिंग दूंगा और पैडिंग में क्या दूंगा, पैडिंग में इसमें दूंगा simply top to bottom forty pixel, left to right में दे दूंगा इसको फिफ्टी पिक्सल। ओके, तो मैंने इतना किया ना, तो ये देखो इस टाइप से हो जाएगा। और मैं एक बार कलर देता हूँ उसमें कुछ भी एक हल्का सा बैकग्राउंड कलर दे के मैं सिंपली इसमें ब्लू पास कर देता हूँ और ब्लू को थोड़ा हम सिंपली एडिट कर लेते हैं। एक बार मैं सिंपली ये कलर दे दिया, चलो तो ये देखो इस टाइप से आपको दिखाई दे रहा है, बट ये सही नहीं है। मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, थोड़ा इसका कलर मुझे थोड़ा और इस टाइप से करता हूँ यार, इसका कलर ये वाला कलर मैं इसमें ले लेता हूँ जो ठीक ठाक लग रहा है और बस ठीक ही है। अब मैं करूँगा क्या, एक काम करूँगा मैं इसमें जो भी मेरा एंकर टैग है, जो भी टेक्स्ट का डेकोरेशन होगा वो सिंपली आप लोग नन कर दें और टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा कैपिटलाइज कर दें। इसी के साथ साथ आप फंड फैमिली भी चेंज कर सकते हैं एरियल वाली। और मैंने कर दिया। अब करेंगे क्या, अब इतना काम तो हमारा हो चुका है। अब हम सिंपली क्या करेंगे, हम इसमें करेंगे कि देखते हैं क्या करना और। अब देखो इस टाइप से ओके मुझे कलर भी इसका सिंपली वाइट चाहिए तो मैं सिंपली इसका कलर ट्रिपल एफ कर देता हूँ यहाँ पे आके, तो ये देखो सिंपली इसका कलर वाइट हो जाएगा। और जो चीज़ें मुझे चाहिए होती है वो इस टाइप से बन रही है। मैं सिंपली एक काम और करूँगा, इसको सेवेंटी पिक्सल कर दूँगा ताकि टॉप टू बॉटम थोड़ा और हो। हाँ अभी ठीक लग रहा है। अब मैं करूँगा क्या, अब मैं सबसे पहले तो मैं ये करूँगा कि इस पर देखो, इस पर मैं होवर करता हूँ ना तो इतने डिले के बाद में, मतलब इतने टाइम के बाद में इस पर एक इफेक्ट आ रहा है, पीछे का शेडिंग आ रही है, और वो शेडिंग मैं सिंपली इजीली मेंशन कर सकता हूँ उसके अंदर। मैं कैसे करूँगा, देखो बात कुछ ऐसी है कि इस ए पे कोई भी होवर कर दे तो सबसे पहले आप लोग बॉक्स शेडिंग पास करें, ठीक है। क्या पास करें, बॉक्स शेडिंग पास करें। तो मैं यहाँ पे जीरो जीरो ट्वेंटी पिक्सल और ये सॉरी टेन पिक्सल का मैं इसमें ब्लर दे रहा हूँ, zero horizontally zero vertically ten pixel का ब्लर मैंने इसमें पास किया और मैं इसमें आर जी बी ए करके सिंपली ये वाला कलर इसमें पास कर देता हूँ। तो ये आप लोग देखना यार इस टाइप से इसमें देखो पीछे का एक सिंपली सेटिंग हल्का सा आ रहा है। मैं करूँगा क्या, इस पे सिंपली क्लिक करूँगा और उसका थोड़ा चेंजमेंट करते हैं। तो मैं चलता हूँ सिंपली बॉडी पे और मैं चलता हूँ एंकर टेप पे। एंकर टेप के अंदर मुझे होवर वाला इफेक्ट चाहिए, मैं इस होवर पे चेक करता हूँ और ये जो मुझे सेटिंग मिल रही है इसको मैं थोड़ा सेटलमेंट करना चाहूँगा, मुझे सेटलमेंट इसको करना पड़ेगा। तो इस पर मैं थोड़ा ऐसे खिसकाता हूँ तो देखो मुझे यहाँ पे कोई चीज़ यहाँ पे देखने को नहीं मिली है और ये देखो मुझे इस टाइप से चीज़ें अभी मिल रही हैं, बट मैं क्या करूँगा मैं, हाँ अभी ठीक ठाक लग रहा है यार ये, ऑल राइट, हाँ अभी ठीक है, अभी ठीक लग रहा है, ठीक है। और मैं ये जो कोड मुझे अभी दिया गया है इसको मैं कम्प्लीटली यहाँ पे आके कॉपी कर लेता हूँ और मैं इसके अंदर आके सिंपली इसको चिपका देता हूँ। किसके अंदर, मैं इसके अंदर आके सिंपली मैं इसको चिपका देता हूँ। और गाइस इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। मैं करूँगा क्या, मैं इसका जो ब्लू कलर है उसको एडिट करूँगा थोड़ा, और देखो अभी कुछ इस टाइप से होगा, वो इस टाइप से, ठीक है, इस टाइप से हो रहा है। मैं करूँगा क्या, इसका थोड़ा जो कलर है वो इस टाइप से मैं सिंपली इसमें पास कर लूँगा, इस टाइप से आप लोग देख सकते हो यार। और हम और भी चीज़ें इसमें एडिट कर सकते हैं, फिलहाल मैं इतना ही करूँगा इसके अंदर, ठीक है। मुझे एक स्मूथ इफेक्ट चाहिए, इसमें देखो वो स्मूथ इफेक्ट है, तो मैं इसमें डाल दूँगा ट्रांजिशन ड्यूरेशन में सिंपली इसमें डाल दूँगा फोर्टी हंड्रेड मिली सेकेंड इस टाइप से। तो आप लोग देखोगे, ये देखो एक स्मूथ इफेक्ट मुझे यहाँ पे इसका पीछे का दिखाई दे रहा है। चलो इतना काम तो मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब हम करेंगे क्या, देखो ये जो लाइन आ रही है, पहली लाइन, पहली लाइन मतलब ऊपर से बेसिकली लेफ्ट से कित, लेफ्ट से राइट साइड की तरफ जा रही है, इस वाले ऊपर, इसको देखो आप सिंपली, इसको, इसको देखो, ये देखो, ठीक है, ये सिंपली क्या आ रही है, लेफ्ट से राइट की तरफ। तो मान लो मेरा पहला स्पैन टैग कुछ ऐसा ही है, तो मैं ऐसा करूँगा कि ए है और इसके अंदर जितने मेरे स्पैन टैग हैं उस पर आप जाओ, उस पर जाके आप लोग करें क्या, आप लोग सबसे पहले तो पोजीशन एब्सोल्यूट कर दो, ठीक है, पोजीशन आप लोग सिंपली एब्सोल्यूट कर दो। लेकिन ये जो एंकर टैग है इसकी आप लोग को फ़र्ज़ बनता है कि पोजीशन रिलेटिव करो ताकि चीज़ें परफेक्टली हों, ठीक है। पोजीशन रिलेटिव दे दो इसको और इसको एब्सोल्यूट कर दो। और अभी के लिए इतना ही है। अब देखो मैं करूँगा क्या, जो मेरा एंकर टैग है और इसमें जो स्पैन है, मैं सिंपली एडवांस CSS का यूज़ करूँगा। आप लोगों को मैंने चीज़ें बता रखी हैं। मैं यहाँ पे जाऊँगा सिंपली एन एच चाइल्ड वन करूँगा। एन एच चाइल्ड का वन का मतलब है सिंपली इस स्पेन पहले वाला स्पेन टैग, इसकी जो भी स्पेन चेक स्पेन टैग की जो भी चाइल्ड वन है उसको टारगेट करते हुए मैं सिंपली करूँगा क्या, विड्थ में डाल दूंगा सिंपली इसमें hundred percent according to parent div. तो मैं यहाँ पे डालूंगा simply width hundred percent and height में सिंपली टू पिक्सल डाल दूंगा और बैकग्राउंड का सिंपली मैं कलर डालूंगा लीनियर ग्रेडियंट का यूज़ करते हुए टू राइट से, तो डाल दो इसको सिंपली ट्रांसपेरेंट, ठीक है, क्या डाल दो ट्रांसपेरेंट एंड एक कलर सिंपली रेड कर दो। तो अभी होगा क्या, अभी देखो इस टाइप से मुझे चीज़ें मिल रही हैं, आ, लेकिन ये जो इस टाइप से चीज़ें मुझे मिल रही है, ये जो लाइन मुझे यहाँ पे मिल रही है, मैं इसको टॉप पे सेटलमेंट करना चाहूँगा। तो मैं ऐसा लिख देता हूँ कि जो टॉप से इसकी वैल्यू होगी वो ज़ीरो होगी। तो मैं जैसे इसको टॉप से ज़ीरो करूँगा, ये देखो टॉप से ज़ीरो आ चुका है। और मैं सिंपली इसको लेफ्ट से कितना करूँगा, मैं लेफ्ट से इसको करूँगा माइनस फिफ्टी परसेंट या फिर हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो लेफ्ट से मैं माइनस इसको माइनस हंड्रेड परसेंट कर दूँगा। माइनस हंड्रेड परसेंट करने का मतलब कुछ ऐसा है, ये यहाँ पर दिखाई देगी, ठीक है। अब मैं क्या करूँ, मैं ऐसा करूँ कि ये जो ए है इस पर कोई भी होवर करे तो जो मेरा स्पैन है, स्पैन है, ठीक है, इसकी जो भी एन एच चाइल्ड वन है इसको का क्या करो, इसको जो लेफ्ट से आप सिंपली हंड्रेड परसेंट का गैप कर दो। तो देखना, ये देखो इस टाइप से जा रही है, परफेक्टली है, इसमें कोई कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो मैं करूँगा क्या, इसका एक स्मूथ इफेक्ट आना चाहिए। तो गाइज मैं पर्टिकुलर एक एक के अंदर नहीं डालूंगा, मैं सिंपली स्पेन टैग की जो पोजिशन एब्सोल्यूट कर रखी है इसी के अंदर डाल दूंगा ताकि सभी पे वो अप्लाई हो जाए। तो मैं यहाँ पे ट्रांजेक्शन ड्यूरेशन डाल दूंगा, transition duration okay, transition duration डालनी थी, ड्यूरेशन वो हो, हो जानी चाहिए सिंपली फाइव हंड्रेड मिली सेकेंड। ये देखो इस टाइप से मेरे पास, जैसे मैं होवर करता हूँ इस टाइप से एक सिंपली स्मूथ इफेक्ट मेरे पास यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका। अब मैं करूँगा क्या, इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका ना, तो अब मुझे चाहिए सिंपली राइट वाला, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ जाए इस बटन के राइट साइड में, इस पे यहाँ पे। तो मैं करूँगा क्या, जो मेरा सिंपली ए है और जो स्पैन है इसकी जो एन एच चाइल्ड टू होगी उस पर आप लोग जाओ और ये जो सेम प्रॉपर्टी इसको आप लोग कॉपी करें, पेस्ट करें। इसमें चेंजमेंट करना पड़ेगा हमको। सबसे पहले तो हाइट मुझे कम्प्लीटली इसकी हंड्रेड परसेंट चाहिए। मुझे क्या चाहिए, हाइट इसकी कम्प्लीटली हंड्रेड परसेंट। तो ये देखो आप लोग इसकी कम्प्लीटली हाइट इस टाइप से हंड्रेड परसेंट आ चुकी है। मुझे कहाँ पे चाहिए, मुझे लेफ्ट से नहीं, मुझे ये चाहिए राइट से। मुझे कहाँ चाहिए, राइट से। लेकिन राइट से मुझे ओनली कितनी चाहिए, मुझे राइट से ये चाहिए ओनली ज़ीरो परसेंट पे। तो मैं सिंपली यहाँ पे राइट से ज़ीरो परसेंट डाल दूंगा और ये जो विड्थ मिल रही है मैं इसको कर दूंगा सिंपली कितना, टू पिक्सल का। तो मैं इसको विड्थ को कितना कर दूंगा, टू पिक्सल का। देखो यहाँ पे एक सिंपली मेरे पास बॉर्डर दिख चुका है और राइट इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। टॉप से मैं इसको करूँगा माइनस हंड्रेड परसेंट परफेक्ट। अब जो देखो ये सिंपली यहाँ से यहाँ पे आ गया इस टाइप से, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं करूँगा क्या, ये जो ट्रांसपेरेंट मुझे कलर दिखाई दे रहा है मैं इसको टू टॉप से कर दूंगा ताकि चीज़ें थोड़ी और खूबसूरत दिखें। तो मैं यहाँ पे जैसे टॉप से करता हूँ ना, तो ऑलराइट गाइज मैं बॉटम से करके देखता हूँ, बॉटम से ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जैसे मैं बटन नहीं, सॉरी बॉटम मैं यहाँ पे करता हूँ सिंपली, तो आप लोग देखो इस टाइप से मेरे पास ये चीज़ें दिख रही हैं। अब मैं चाहूँगा कि इस पर कोई होवर करे तो नीचे आए, ठीक है। तो मैं करूँगा क्या, इस ए पे स्पैन टैग चलाऊँगा सिंपली और इस पर मैं डाल दूँगा कि इस ए पे, सॉरी मैं इस टाइप से ए पे कोई भी होवर करे तो ये जो स्पैन है, क्या है, स्पैन है, इसका जो भी एन एच I L two होगा उस पर आप लोग करें क्या, आप लोग सिंपली टॉप से इसकी वैल्यू को कितनी कर दें, हंड्रेड परसेंट टॉप से। तो अब देखना, ये देखो, ये देखो परफेक्टली चीज़ें बन रही है नहीं बन रही है, आप मुझे बताओ, ठीक है। परफेक्टली इतना मेरा काम कंप्लीट। इसी के साथ साथ मैं इस टाइप से ही क्या करूँगा, थर्ड को करूँगा सिंपली। मैं किसको करूँगा, थर्ड को करूँगा। थर्ड को गाइज मुझे इसको कॉपी नहीं करना, बेसिकली मैं चाहूँगा कि मेरा, मुझे इसमें काफ़ी एडिट करनी पड़ेगी। मैं इसको पहले वाले को, क्योंकि ये ऊपर वाला और ये बेसिकली नीचे वाला इस टाइप से, तो मैं जो सेम सेम रहेंगे मेरे ऊपर और नीचे वाले, तो मैं इसको कम्प्लीटली कॉपी करता हूँ और मैं इसको सिंपली पेस्ट करता हूँ यहाँ पे। और मैंने पेस्ट किया, मैं सिंपली इसमें डाल दूँगा थ्री एंड यहाँ पे मैं सिंपली डाल दूँगा थ्री, परफेक्ट। और इस टाइप से मैं सिंपली लेफ्ट से नहीं, बिल्कुल मैं यहाँ पे राइट से करूँगा माइनस हंड्रेड परसेंट और यहाँ से मैं सिंपली क्या करूँगा, राइट से करूँगा माइनस हंड्रेड परसेंट। तो ये देखो इस टाइप से चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन ये जो बॉटम से आना चाहिए सेकंड वाला, थर्ड वाला सिंपली, सॉरी, तो मैं यहाँ पे सिंपली स्टॉप की जगह डाल दूँगा सिंपली बॉटम। ऑलराइट, ये अब देखो, ये देखो इस टाइप से मुझे चीज़ें दिखाई दे रही हैं। कैसा लग रहा है आप लोगों को, आप मुझे बताओ। हमारा बन चुका है। अब हम करेंगे क्या, अब सिंपली ये जो इसके अपोजिट है ना, मतलब फोर्थ, तो मैंने थर्ड किया तो मैं सिंपली सेकंड को यहाँ पे कम्प्लीटली कॉपी कर लेता हूँ। इस वाले कंप्लीट कोड को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ यार। तो जैसे मैं सिंपली इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पे आके, यहाँ पे आके मैं सिंपली इसको करता हूँ पेस्ट, सॉरी क्या हो चुका है, मैं सिंपली इसको पेस्ट करूँगा और यहाँ पे आके मैं इसका चेंज कर लूँगा, जो इसका N H I two four कर लूँगा सिंपली, और मैंने फोर कर लिया। अब देखो इस टाइप से मुझे चीज़ दिखाई दे रही है। मैं चाहूँगा कि टॉप से बिल्कुल सही हो, ये सिंपली बॉटम से क्या हो हंड्रेड परसेंट, और बॉटम से मैं सिंपली यहाँ पे इसको वो माइनस हंड्रेड परसेंट, ये सिंपली प्लस हंड्रेड परसेंट, और मैं इसको डाल दूँगा लेफ्ट साइड से। इस टाइप से मैं सिंपली इसको लेफ्ट साइड से डाल दूंगा इस टाइप से, और ये जो मुझे बॉटम से दिखाई दे रहा है इसको मैं सिंपली कर दूंगा टॉप इस टाइप से। तो अब आप लोग देखिएगा इस टाइप से मुझे चीज़ें दिखाई दे रही है। देखो हमारा बन चुका ना गाइस, कितना इजीली हमारा बन चुका। अब हम करेंगे क्या, ये जो बाहर चीज़ें मुझे दिखाई देनी है इस बटन के, मैं चाहूँगा कि ओवरफ्लो हिडन हो जाए, तो मुझे बाहर वाली चीज़ें अभी नहीं दिखाई देंगी। तो जो एंकर टैग हमारा है सिंपली ये वाला, इसका मैं अगर ओवरफ्लो सिंपली यहाँ पे आके हिडन कर देता हूँ तो ये देखो, ये देख सकते हो, ये देख सकते हो, ठीक है। लेकिन अभी भी इसमें थोड़ी प्रॉब्लम है, सबसे पहले तो हम करेंगे क्या, देखो सबसे पहले मैं ऐसा करूँगा, इसका ओवरफ्लो एक बार मत करो। देखो देखो ये ऊपर वाली, ये मतलब ये हमारा ऊपर वाला, ये वाला यहाँ से मतलब लेफ्ट से राइट की तरफ आ रही है ये वाली लाइन, ये वाली अगर यहाँ पे टच हो तभी सिंपली मेरा ये जो राइट वाला है ये नीचे की तरफ आना चाहिए ऊपर से। तो मैं करूँगा क्या, इसमें ट्रांजैक्शन डिले सेट करेंगे और मैं ऐसा डिले सेट करूँगा इसमें कि जो मेरा ये वाला सेट है सिंपली इसमें मैं जाऊँगा और मैं ऐसा करूँगा कि ट्रांजैक्शन डिले सिंपली मैं सेकंड वाले पे अप्लाई करूँगा। तो मैं ट्रांजैक्शन डिले कितना अप्लाई करूँगा, ट्रांजैक्शन डिले मैं सिंपली इसमें अप्लाई करूँगा कि पाँच सौ मिली सेकेंड सिंपली, ठीक है। कितना मैं कर दूँगा, पाँच सौ मिली सेकेंड, क्योंकि ड्यूरेशन मैं सिंपली ये सेट कर रहा हूँ इसके अंदर, तो पाँच सौ मिली सेकेंड्स के बाद में ये अप्लाई हो। ये देखो ये पहले चल रहा है, ये देखो ठीक है इस टाइप से। लेकिन यार मैंने ज़्यादा ही कर दिया, मैं सिंपली इसको सभी पे मैं एक बार अप्लाई तो नहीं कर सकता, इसको मैं टू हंड्रेड मिली सेकेंड करके देखता हूँ। ये देखो अभी ठीक है, अगर मैं वन हंड्रेड मिली सेकेंड करता हूँ, हाँ अभी ठीक है। अब इसको मैं कितना करूँगा, इसी को कम्प्लीटली कॉपी करके जब ये वाला मतलब ऊपर से नीचे की तरफ राइट वाला आए तब ये जो बॉटम वाला है राइट से लेफ्ट की तरफ जा रहा है, इसको हम सेट करेंगे। और मैं यहाँ पे डालता हूँ सिंपली पेस्ट, और मैं यहाँ पे सिंपली इसको कितना करूँगा 150 मिली सेकेंड। अब देखना आप लोग, ये देखो इस टाइप से। मैं इनफैक्ट थोड़ा और करूँगा इसको, आ, मैं अगर 200 मिली सेकेंड करता हूँ, ट्रांजैक्शन डिले मैंने सिंपली सेट किया बट हो नहीं रहा, हो तो चुका है यार वो, अभी हुआ नहीं। चलो एक काम करते हैं, ये नहीं हुआ तो हम सिंपली इसमें सेकंड वाला हमने अप्लाई किया और हम सिंपली इसको कॉपी करते हैं और अभी हम सिंपली इसमें पेस्ट करेंगे फोर्थ वाले में यहाँ पे आके, और मैं इसको कर दूंगा सिंपली फोर हंड्रेड मिली सेकेंड्स। ओके ये देखो, ये देखो सिंपली आप लोग देख सकते हो परफेक्टली ये काम हो रहा है इसमें। अब हम करेंगे क्या, अगर सिंपली मैं इसका ओवरफ्लो हिडन कर दूं यहाँ पे आके, और जैसे मैंने ओवरफ्लो हिडन किया, ये देखो बन चुका है ना, आप लोग देख सकते हो परफेक्टली हमारा बन चुका है। हम लोग सिंपली इसमें कलर भी सेट कर सकते हैं। अगर मैं सिंपली इसमें कलर डाल दूँ कुछ इस टाइप का, और इसमें मैं सिंपली कलर डाल दूँ कुछ अलग ही टाइप का इस टाइप का, और इसमें मैं सिंपली कलर डाल दूँ और इस टाइप का, और इसमें मैं रेड कलर की जगह पास कर दूँ कुछ अलग टाइप का, या इस टाइप का मैं सिंपली इसमें कलर पास कर दूँ। तो अब आप लोग देखिएगा, ये देखो सिंपली, ठीक है।
लेकिन गाइज मैं एक काम करना चाहूँगा, इस पे होवर करे कोई भी तो सबसे पहले तो इसका जो बैकग्राउंड का कलर है वो कंप्लीट ब्लू कर दो, ठीक है। देखो कंप्लीट इसका कंप्लीट अब ब्लू होगा, एकदम अच्छे से लाइट मुझे दे रहा है। और ये कब हो, जब ये सिंपली चारों जो बॉर्डर इसमें हम अब चारों बॉर्डर जब ये अप्लाई हो जाते हैं इस पर तब मुझे दिखाई दे, तो मैं सिंपली इसमें डिले सेट करूँगा। और वो ट्रांजिशन डिले क्या होगा, ट्रांजिशन डिले अब मैं यहाँ पे डाल दूँगा ट्रांजिशन डिले, और इस टाइप से मैं इसमें डाल दूंगा वन सेकेंड इस टाइप से, ठीक है। और अब आप लोग देखिएगा, ऑलराइट, अब, अब ये हो रहा है, ये देखो, ठीक है। मैं सिंपली और थोड़ा इसमें सेटलमेंट कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ कि पॉइंट एट सेकेंड्स इस टाइप से, ये देखो थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको, ये देख सकते हो स्टेप्स, ठीक है। हम सिंपली और भी इसमें कम कर सकते थे, पॉइंट सेवन सेकेंड करते थे, ये देखो, ये देखो परफेक्टली हमारा काम कर रहा है। इसमें क्या है कि इसमें नीचे और दिखाई दे रहा है मुझे कलर, और वो भी हम सिंपली सेटलमेंट कर सकते हैं, और वो हम कैसे कर सकते हैं उसके बारे में भी ये थोड़ी सी बातें यहाँ पे कर लेते हैं। सिंपली एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम सिंपली बोल सकते हैं कि बॉक्स वेब किट रिफ्लेक्ट। मैं यहाँ पे डाल दूंगा web kit box reflect simply, ठीक है। और मैं यहाँ पे डालूंगा क्या, यहाँ पे डालूंगा मैं सिंपली बिलो, मतलब नीचे की तरफ से, और मैं यहाँ पे डालूंगा सिंपली ज़ीरो, सिंपली मैं थ्री पिक्सल का, और इसमें मैं लीनियर ग्रेडियंट करके एक कलर यूज़ कर सकता हूँ, लीनियर ग्रेडियंट इस टाइप से, और लीनियर ग्रेडियंट मुझे यहाँ पे करना था ग्रेडियंट, और मैं यहाँ पे एक कलर होगा ट्रांसपेरेंट, सिंपली एक कलर मैं सिंपली टू राइट से कर सकता हूँ इस टाइप से, और मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ टू राइट से, मतलब एक कलर होगा trans P A R E transparent, और एक कलर मैं अगर इसमें डाल दूँ ब्लू इस टाइप से, तो ये नीचे देखोगे आपके सामने इस टाइप से देखो यहाँ पे दिखाई दे रही हैं चीज़ें, ये देखो इस टाइप से, ठीक है, ये देख सकते हो इस टाइप से। लेकिन देखो इसमें क्या है कि इसमें परफेक्टली दिखाई दे रही हैं। मैं करूँगा क्या, राइट से ना करके मैं सिंपली इसको अगर बॉटम से कर दूँ तो क्या होता है, तो आप लोग देख सकते हो परफेक्टली मुझे अभी चीज़ें दिखाई दे रही हैं इसमें, ये देख सकते हो, ये देख सकते हो, ठीक है ना, कितना औसम हमने ये चीज़ क्रिएट कर ली। आप लोग और इसमें कस्टमाइज़ कर सकते हो इस बटन में। तो बस गाइस आज इस वीडियो तो नहीं हो रही है, जो कोड है ये फ्री के अंदर आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा, इसकी आप लोग सिंपली टेंशन ना लें, और हम सिंपली नेक्स्ट वीडियो में कोई और चीज़ क्रिएट कर लेंगे। सो बस I will see you next time, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.